असलाम वेकुम आई होब आप सारे लोग हैरियेच से होंगे आज किस लेक्छर के इंदर हम बात करेंगे कि वीक्स के उपर आकाउंट किस तरह से करेट करना है तो चलेगा चलते हैं लेपोप स्क्रीन के उपर तक अ हम आचुको हैं लेपोप स्क्रीन के उपर और यहाँ पर हम लिखेंगे Vix.com और यहां परặt कर सीध्यार चाहेगा स्कीруж की वेब यूज कर रहा हूं आप लोगों ने अपना Gmail याहू मेल या जो भी आपके पास email है उसको use करते होए आपने यहां पर account create कर लेना है तो मैं यहां पर एक जो है make sure कि आप लोग अपना Gmail याहू मेल और कोई भी email यूज करें मैं यह disposable email use कर रहा हूं just for the learning purpose तो यहां पर मैं यह email type करता हूं और यहां पर मैं again यह email जो है वो टाइप करता हूं उसके बाद यहां पर मैं simple अपना password type करूँगा again यहां पर password type करूँगा और sign up करूँगा simple okay उसके बाद यहां पर कुछ चीज़ें आ रही है आपको thanks for the sign up यहां पर आप कुछ भी select कर लें नहीं करना जाएं तो इसको simple cancel करने के बाद यह simple हमें ले आएगा कुछ इस तरह के interface के उपर यहां पर यह कहा रहा है कि let's bring your idea into reality तो अब यहां पर कुछ भी क्लिक कर दें create for a client या get started पर क्लिक कर दें को आपर क्लिक कर चुक होँ तो यहां पर हमसे कुछ choices पूझेगा अभी के लिए इनको मैं skip कर रहा हूं और दुबारा से बात के अंदर के बारे में मैं बात करूंबब अभी जिस्ट इनको आप skip कर दे मैं इसको skip कर रहा हूं अगेन मुझे यहां पर भी इसको skip कर देना अगेन इसको skip कर देंगे हम यहां से and finally इसको भी हम skip कर देंगे और इसके बाद हम यहां पर चले जाएंगे dashboard के अंदर simple तो यहां पर जो dashboard है हमारा वो लोड हो रहा है ओके तो हमारा dashboard यहां पर टोटल लोड हो चुका है next lecture के अंदर हम बात करेंगे इस dashboard के ओवर व्यू की और इसके अंदर जो भी options मुझूद हैं उनको किस तरह से आप लोग utilize कर सकते हैं मिलते हैं इंशाल्ला next lecture के दिने तिल दिन keep learning keep exploring अला आफिस